बीते दिनों में मैंने ऐसे कुछ लोगों से फोन पर मात की है, उनका उत्सा भी बढ़ाया है और उनसे बाते करके मेरा भी उत्सा बढ़ा है, मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है, मेरा बहुत मन था, इसलिए इस बार मन की बात मैं ऐसे साथ्यों के अनुभव, उनसे हुई ब वैसे तो आईटी प्रोफेशनल है, आईए, उनके अनुभव सुनते हैं, येस राम, नमस्ते जी, राम नमस्ते, नमस्ते, मैंने सुना कि आप कुरोना वाइरस के इस गंबीर संकर से बाहर निकले हैं, जरूर मैं आपसे कुछ बात करना चाहता था, बताईए आप इस सारे सं काम के वज़े से दुबाई गयाता मैं, मीटिंग के लिए, वहाँ पे जाने अन जाने ऐसे हो गया था, वापस आते ही, फीवर वो सब चाल हो गयाते जी, तो पांचे दिन के बाद, डॉक्टर्स ने करना विरस का टेस्ट की और उता पॉस्टिव आ गया था, तब गांधी हॉस्पिटल, गॉर्मेंट हॉस्पिटल हाइदरबाद में, वहाँ पे एड्मिर्स किये थे मुझे, और उसके बाद, सवदर दिन के बाद, ठीक हो गया था मैं, और डिश्चार्ज हो गया था, तो तो तोड़ा धराम ना था यह सब, यानि जब आपको संकरमन का पता चला हाँ, और यह उसके पहले पता तो होगा कि यह वायरस बहुत बहेंकर है और तकलीप कर रहा है, तो जब आपके साथ हुआ तो आपको क्या, एकदम से इमिजेट क्या रिस्पॉंस था आपका, पहले तो बहुत डर गया था, पहले तो बिलीव भी नहीं कर रहा था मैं, कि हो आपके डॉक्टर्स और नर्से जोए न, वो बहुत अच्छे थे मेरे साथ, हर देन मुझे कॉल करके मुझे बाह कर रहे थे, और कॉन्फरेंस दे रहे थे कि कुछ नहीं होगा, आप तीक हो जाओगी, ऐसे बात करते रहे थे ते दिन में दो तीन बार दॉक्टर बात करते तो पहले जब दर था, लेकिन उसके बाद ऐसे लगा कि हाँ, इतने अच्छे लोगे के साथ हूँ, उनको पता है क्या करना है, and I'll get better, ऐसे हैं लगाता, परिवार के लोगों की मनस्तिती क्या थी? जब मैं हॉस्पिटल में एड्मिट हुआ तब पहले तो सब बहुत स्ट्रेस में थे, ज़ादा एटेंशन हो सब था, लेकिन हाँ, सबसे पहले तो उनका भी टेस्स किये थे, सबका नेकिटिव आ गया था, वो सबसे बड़ा ब्लेसिंग है हमारे लिए हमारे फैमली के लि परिवार के लिए तो पहले उसके बार में जब पता चला तब तो में क्वारेंटीन भी था, लेकिन क्वारेंटीन के बाद भी डॉक्टर्स ने बतायते कि और छोज़ा दिन गर पे ही रहना है और अपने रूम में रहना और सेल्फ को और हौस क्वारेंटेन रखने के परिवार को मेरी बहुत शुबकामना है लेकिन मैं चाहूंगा कि आपका यह अनुभव आप तो आईटी प्रोफेशन में हैं तो आडियो बना करके लोगों को शेर कीजिए बहुत सोचल मीडिया में वाइरल कीजिए तो क्या होगा कि लोग डर भी नहीं जाएंगे करने से कैसे बच सकते हैं वह भी बड़े आराम से लोगों तक पहुंच जाएगा हां यह ऐसा है कि बाहर आते देख रहा हूं सब क्वारेंटीन मतलब एक जेल में जाने के ज़र से जो सुच रहे हैं वह ऐसा नहीं है सबको पता होनी चाहिए कि गौर्मेंट क्वारेंटीन उनके लिए उनके परवार के लिए यह हैं तो उसके बार में ज्यादा तक लोग को बोलना चाहता हूं कि टेस्स करवा हूं कॉरेंटीन मतलब वह स्टिग्मा नहीं होने चाहिए उसके उपर चलिए राम बहुत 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 शुब कामना है आपको थैंक यू थैंक यू साथियों जैसा कि राम ने बताया कि उन्होंने हर उस निर्देश का पालन किया जो इनको कोरोना की आश्रंका होने के बार डॉक्टरों ने दिये इसी का परणाम है कि आज वो स्फस्त होकर सामाने जीवन जी रहे है